आशीष इन्होंने सवाल पूछा है कि आपने जो चमत्कार का प्रोग्राम किया, उस प्रोग्राम में कहा था कि गुलाब बाबा ने अपने उंगलियों से स्पर्श किया और पानी का पेट्रोल में रूपांतरित उसको किया और उनकी गाड़ी चलने लग गई। तो ये वैसे उन्होंने कैसे किया था? मुझे लगा मैंने जो एक्सप्लेन किया है आपके सामने, उस पर से आपके ध्यान में आया होगा कि ऐसा कुछ हो नहीं सकता है इस दुनिया में। ये बाबा लोगों को ठगता था, पूरे झूठ का सहारा लेता था। यानी उसकी स्टाइल क्या थी, कुछ चमत्कार वो लोगों के सामने करता था, बड़े बड़े लोगों के सामने खास कर कर, जैसे शंकरराव चव्हाण आएंगे तो उनको फूल निकाल कर देगा, इस ढंग के चमत्कार वो करता था और बड़े बड़े लोग उस पर विश्वास भी रखते थे। लेकिन ये पेट्रोल का रूपांतरण का या यानी पानी का रूपांतरण पेट्रोल में करना वगैरह, ये चमत्कार केवल वो सुनाता था। उसके कुछ साथी थे, हस्तक बोलिए, ये साथी बड़ा चढ़ाकर लोगों को सुनाते थे। हम बाबा के साथ में जा रहे थे, पेट्रोल खत्म हुआ, यानी जीप है तो डीजल खत्म हुआ, आसपास में पेट्रोल पंप नहीं था, कुछ नहीं था। बाबा ने कहा जाओ पानी लेके आ, मैं पानी लेके आया। पानी लेके आने के बाद में मैंने उसको, बाबा ने टच किया, हमने पानी डाला और फिर गाड़ी चलने लग गई। अगर आप पेट्रोल में या डीजल के गाड़ी के इसमें पानी डालोगे तो आपकी गाड़ी चलना आगे भी मुश्किल है, उसको पूरी तरह से साफ करना होगा तभी चलेगी ठीक ढंग से, नहीं तो आपकी गाड़ी खराब हो जाएगी। और गुलाब बाबा, जहाँ तक मेरी जानकारी है, उसको मैकेनिक की बहुत अच्छी जानकारी थी, शायद उसने अपनी ज़िंदगी में मैकेनिक कर कर भी काम किया था, तो ऐसे कुछ ट्रिक्स करता था वो। ये तो निरा निरा झूठी बात है, केवल भक्तों के जरिए या फिर अपने साथियों के जरिए फैलाई गई बात है। लेकिन उसका एक चमत्कार उसके साथ में बहुत प्रसिद्ध था कि बाबा ने गाड़ी गोल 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 घुमाई, ड्राइवर नहीं था, कुछ भी नहीं था अंदर। तो मुझे गुलाब बाबा का ही एक ड्राइवर एक बार मिल गया, उसने मेरा व्याख्यान सुना। व्याख्यान सुनने के बाद में वो मेरे पास आया, बिल्कुल बड़ी सही बात कही बोले आपने। तब तक मुझे मालूम भी नहीं था कि वो गाड़ी गोल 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 घुमाता है, ये भी चमत्कार करता है, ये मुझे मालूम नहीं था। वो बोले आपने ये बाकी सब चमत्कार बताए, लेकिन वो चमत्कार नहीं बताया, वो गोल गोल घुमाने वाला चमत्कार।
वो तो कई बार बाबा ने किया है। बोला हाँ तुमको कैसा मालूम? मैं बोले उनके गाड़ी का ड्राइवर था। बोले बोले कैसा मालूम तुमको फिर? मैं ही तो करता था। बोले बाबा मेरे को सिखा दिया कि इस ढंग से ईंट को रखना है, ऐसे मोड़ के रखना है। मोड़ने के बाद में एक बार आपने यानी हैंडल को मोड़ दिया, स्टीयरिंग व्हील को मोड़ दिया। ये स्टीयरिंग व्हील को मोड़ने के बाद में वो घूमना नहीं चाहिए, क्योंकि जनरली क्या होता है कि आपने मोड़ दिया और उसके बाद में अगर गाड़ी चल रही तो नॉर्मल होने की कोशिश करता है। वैसा नहीं होना चाहिए, इसलिए हैंडल को बांध देने का, एक्सीलेटर के वहां ईंट रखने की और उतर जाने का। अब एक्सीलेटर चल रहा है, क्योंकि एक्सीलेटर के बीच में और बाकी गाड़ी के इसके में ईंट ईंट इस ढंग से एडजस्ट की है कि एक्सीलेटर थोड़ा सा धीरे धीरे डीजल पेट्रोल छोड़ते रहे। स्पीड में मैंने होने के बाद में कूद जाता था। फिर बाबा नाटक करता था मंत्र का कि गाड़ी गोल गोल घूम रही है। कभी कभी खुद करता था, खुद ड्राइविंग पर बैठता था। इसीलिए तो ऐसा कर करके तो ये बाबा बड़ा हुआ। वो उसके शुरुआत के दिनों के चमत्कार की बात मुझसे कहा था उसने। तो ये बाबा ये बदमाशी इस ढंग से करता था। उसी का ड्राइवर मुझसे कह रहा है, बोले अच्छा कर रहे हैं आप, लोगों को ये बता रहे हो सब। मैंने उसको छोड़ने के बाद मेरी बहुत इच्छा होती थी, लेकिन कोई मेरा सुनता नहीं था। मैंने बताता था, लोग मुझे येड़ा समझते थे कि बाबा ने इसको हकाल दिया है इसलिए कुछ भी बोल रहा है, लेकिन बाबा तो सही में चमत्कार करता है। तो ये जो चमत्कार कहे जाते हैं सब झूठे होते हैं, उसमें ट्रिक का भी कोई सवाल नहीं है, क्योंकि आप गाड़ी के इंजन में पानी नहीं जाने दोगे, जाएगा तो बाद में गाड़ी काम नहीं करेगी। तो नेचुरली पेट्रोल के साथ में आप कुछ मिलावट करके तो डालेंगे नहीं, यानी पानी कम से कम इतने बड़े पैमाने पर डालेंगे नहीं कि बाल्टी भर पानी लाया उसने और उस पर डुबो या कुछ थोड़ा सा उसमें पेट्रोल डाल दिया और गुपचुप डाल दिया, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। तो ये कभी होता ही नहीं था, केवल भक्तों के जरिए ये फैलाया जाता था। और फिर वो, वो आम आदमियों को नहीं केवल कहता था, शंकरराव चव्हाण केंद्र के गृह मंत्री, महाराष्ट्र के दो बार चीफ मिनिस्टर रहे, तीसरी बार मंत्रिमंडल में थे, ऐसे शंकरराव चव्हाण वो जाहिर स्टेज से चमत्कार कहते थे गुलाब बाबा के। गुलाब बाबा ही बोलता था, शंकरराव सांगा ते त्या दिवशी काय झालं, त्या दिवशी कसं, खुद होकर बोलते थे, सुनी सुनाई बातें बताते थे। तो इस ढंग से ये माहौल खड़ा किया जाता था। इसीलिए तो मैं गांव-गांव जाकर बोलता था, क्योंकि गांव-गांव के लोगों को ये चमत्कार मालूम थे कि इस बाबा को पकड़िए, उसको उल्टा कुएं में छोड़िए, मरेगा इस डर से तो भी वो हाथ लगाएगा, फिर कुएं का पानी बनेगा पूरा का पूरा डीजल, उसको बेचिए, गांव को अमीर बनाइए। तब लोग हंसते थे।
धीरे धीरे इसी तरीके से गुलाब बाबा का पूरा आध्यात्मिक हवा मैंने खत्म कर दिया विदर्भ में का। आखिरी के उसके दिन बहुत बुरे गए। तो कहने का मतलब ऐसा है, पूरे मैं बाकी मध्य प्रदेश और गुजरात में तो इतने बड़े पैमाने पर नहीं कर पाया हूँ। गुजरात में मैंने तीन दौरे किए, लेकिन तीन दौरों में कितने भाषण दिए होंगे? ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ सौ। मध्य प्रदेश में किए, मध्य प्रदेश में दो दौरे किए, दो दौरों में कितने बोला होगा मैं? पचास एक भाषण। तो कहने का मतलब ऐसा है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप कंटिन्यूअस इस ढंग से अगर लोगों का प्रबोधन करेंगे तो बदलाव आएगा। गुलाब बाबा को हमने विदर्भ में तो पूरी तरह से ख़त्म किया, महाराष्ट्र में बहुत बड़ा मुश्किल कर दिया उसको, लेकिन बाकी प्रांतों में उसको हम इतना बड़े पैमाने पर ख़त्म नहीं कर पाए। उसका कारण ऐसा होता है कि लोगों का चमत्कारों पर विश्वास रखने की जो टेंडेंसी होती है, उस टेंडेंसी के साथ में हमको सही मायने में लड़ाई करने की आवश्यकता है और ये प्रबोधन के जरिए संभव है।